बात करने वाले हैं बटेंगे और जुड़ेंगे की। एक नारा कई दिनों से चर्चा का केंद्र बिंदु बना हुआ है, बटेंगे तो कटेंगे। योगी आदित्यनाथ ने ये नारा दिया था, प्रधानमंत्री मोदी ने भी इसको उठाया और उसके बाद सरसंघ चालक और सर कार्यवाह दोनों ही इस नारे को आगे बढ़ाते दिखे। अब बटेंगे तो कटेंगे, हिंदू समाज के लिए ये नारा, लेकिन इसमें वोट बैंक पॉलिटिक्स भी छिपी हुई है, इसमें कोई शक शुबा नहीं हो सकता। अब इसी की एक काट के तौर पर नया पोस्टर वॉर शुरू हो गया है। पोस्टर वॉर यूपी में हुआ है शुरू, लेकिन इसकी गूंज दिल्ली और महाराष्ट्र दोनों जगह सुनाई दे रही है। समाजवादी पार्टी ने ये पोस्टर लगाए हैं, जुड़ेंगे तो जीतेंगे। इस बात को अखिलेश यादव उठाते दिख रहे हैं और उन्होंने एक्स पर लिखा भी। ये पोस्टर अवतरित जब हुए उसके बाद जिसका जैसा नजरिया वैसा नारा, और पोस्टर को शेयर किया, यानी कि bjp बटेंगे तो कटेंगे, ऐसे शब्दों का इस्तेमाल करती है, कटने वाली राजनीति। हम कह रहे हैं जुड़ेंगे तो जीतेंगे, पर जुड़ तो खुद नहीं पाए। दो लड़के उत्तर प्रदेश में, अखिलेश यादव यानी कि समाजवादी पार्टी अकेले ही नौ की नौ सीटों पर चुनाव लड़ रही है और congress को और कोई विकल्प ना होने के चलते अब समर्थन देने पर ही मजबूर होना पड़ा। यह दबाव की राजनीति है क्या? और दबाव शुरू हुआ हरियाणा में, जो जीत के मुंह से हार खींच लाई थी congress, उसके बाद क्या आईना दिखाया जा रहा है? पर जब हम जुड़ेंगे तो जीतेंगे की बात करते हैं, तो वो जो दूसरा नारा है, क्या वो दरअसल सवाल खुद एनडीए से और Mahayuti से पूछ रहा है महाराष्ट्र में, बटेंगे तो कटेंगे। अब bjp में तो बगावत नहीं होती है, थोड़े बहुत बागी सुर सुनाई देते हैं, पर सबको शांत करा लिया जाता है। लेकिन महाराष्ट्र में ऐसा होता नहीं दिख रहा है, वहां बागियों की भरमार होती दिख रही है दोनों ही खेमों में, Mahayuti हो या महाविकास अघाड़ी। लेकिन Mahayuti में बागी सुर ज्यादा बुलंद दिख रहे हैं, ज्यादा बड़ी समस्या बागियों से Mahayuti हो रही है, ज्यादा ही दुखी क्या? क्योंकि कुल मिलाकर 36 बागी उम्मीदवार मैदान में उतर गए हैं। नामांकन की आखिरी तारीख जा चुकी है, विड्रॉल की आखिरी तारीख भी आ रही है, दो दिन बाद चार तारीख आ जाएगी।
bjp की तरफ से 19 बागी खड़े हो गए हैं, 19, not a small number. Shiv Sena Shinde की तरफ से 16 और ncp अजित पवार की तरफ से एक, कुल मिलाकर 36। ये 36 का आंकड़ा दुख देने वाला है क्या Mahayuti को? जबकि महाविकास अघाड़ी वहां पर 14 बागी मैदान में, इसमें से 10 congress के और 4 शिवसेना के। ये 14, 14 और 36 फर्क बड़ा हो जाता है, लेकिन परेशान किसे करेगा? और इन सब में चुनावी तनाव में जो जुबान फिसलती है उसकी बानगी भी दिखाई दी और सुनाई दी। अरविंद सावंत सांसद हैं, वरिष्ठ नेता हैं शिवसेना उद्धव ठाकरे गुट के, उन्होंने एक महिला के लिए माल शब्द का भी इस्तेमाल कर दिया। शाइना एनसी bjp में बहुत सालों से थी, अब वो एकनाथ शिंदे की शिवसेना में आ गई हैं और बाकायदा मुंब्रा देवी से उम्मीदवार भी बन गई। अरविंद सावंत ने कटाक्ष किया, तंज कसा कि यहां इंपोर्टेड माल नहीं चलता है, ओरिजिनल माल ही चलेगा। माल अब एफआईआर दर्ज करा दी है शाइना एनसी ने। पर इस तरह की भाषा की क्या कोई जगह होनी चाहिए? और खास महिलाओं के लिए ऐसे शब्दों का इस्तेमाल क्या शोभा देता है? शब्द पहले भी इस्तेमाल किए गए हैं, टनाटन माल, 50 करोड़ की गर्लफ्रेंड। पर यह खत्म कब होगा सिलसिला? और ABP News ऐसे शब्दों के इस्तेमाल की कड़ी निंदा करता है। पर ये जुड़ेंगे और बटेंगे का सिलसिला दिल्ली तक भी अपनी गूंज सुनाता दिखाई दे रहा है। अब 8 नवंबर से ठीक एक हफ्ते बाद congress भी न्याय यात्रा निकालने वाली है। जैसे केजरीवाल पद यात्रा पर निकले हैं और सरकार की उपलब्धियां बता रहे हैं, तो congress 8 नवंबर से न्याय यात्रा का शुभारंभ करने जा रही है और वो केंद्र और दिल्ली सरकार की नाकामी बताएगी। केंद्र की तो बताएगी, दिल्ली सरकार की भी। और दिल्ली सरकार के खिलाफ देवेंद्र यादव जो प्रदेश अध्यक्ष हैं congress के, उन्होंने देवेंद्र प्रतिज्ञा ली है। अब वो क्या है? 11 साल बाद भी लोकपाल बिल क्यों नहीं पास किया? सवाल पूछने वाले हैं अरविंद केजरीवाल से। केजरीवाल सरकार में पीने के पानी की किल्लत बढ़ी है, हमने अभी हेडलाइन भी दिखाई, यमुना में किस तरह से जहरीला होता जा रहा है पानी, हवा तो हो ही रही है।
तो ये हवा खराब, यमुना गंदी, इन पर सवाल पूछे जाएंगे। और मोहल्ला क्लिनिक के नाम पर क्या बेवकूफ बनाया जा रहा है दिल्ली वासियों को, इस पर भी पोल खोल करने का मन congress बना चुकी है। तो भाई राज्य में तो चलिए ये चल तो जाता है, पर केंद्र की राजनीति को लेकर जुड़ेंगे तो जीतेंगे, आप जुड़ते तो दिखाई नहीं दे रहे। तो दोनों ही गठबंधनों में गठबंधन धर्म जरूरी है, राजनीतिक मजबूरी है, उसके बावजूद भी ये दरारें क्या कहती हैं और आने वाले दिन इसी गठबंधन धर्म को क्या कसौटी पर कसने वाला है, इसी पर आज हम चर्चा करने वाले हैं। ऐसे में आज का सीधा सवाल, पहला सवाल एनडीए सत्ताधारी गठबंधन से जुड़ा हुआ, महाराष्ट्र में Mahayuti बागियों से दुखी, जबकि दूसरा इंडिया गठबंधन से जुड़ा सवाल, यूपी दिल्ली में टकराव, कैसे होगा जुड़ाव?